एवरीवन, कैसे हो आप लोग। आज हम लोग इस वीडियो में बात करेंगे abpm क्या office आता है, abpm जो है each and everyday office आता है, इसका क्या प्रूफ है। ठीक है, आप office जाते हो कि नहीं जाते हो, इसका डिपार्टमेंट के पास क्या प्रूफ है। कैसे जानोगे कि आप office आए हैं, आपका attendance बना है, बाद में आप पे कोई क्लेम ना हो कि आप office नहीं आ रहे हैं, आप एबसेंट हैं, आप प्रेजेंट नहीं हो। तो इस चीज़ को आप कैसे प्रूव करोगे कि आप हमेशा प्रेजेंट रहते हो office में, कभी भी बंक नहीं किए। देखिए, बीपीएम के पास पोस्टमार्क बुक रहता है जो कि वो साइन करके डेट वाइज और उसमें स्टैम्प लगा देता है। तो इसमें बीपीएम का attendance कंप्लीट हो गया। ठीक है, कि बीपीएम प्रेजेंट है office में, इसका ये प्रूफ है। मान लो दस साल पाँच साल के बाद वो अगर वो चेक किया जाए तो वहाँ मिल जाएगा। डाक सेवक का भी क्या है, डाक सेवक का काम है रोज़ मेल लाना ले जाना, मतलब अकाउंट office से ब्रांच office मेल लेके आता है और ब्रांच office से अकाउंट office मेल लेके जाता है। तो इससे क्या होता है, अकाउंट office और ब्रांच office में जो है attendance उसका लगभग बन ही जाता है। समझो कि वो आया है इसीलिए office खुला है, मतलब मेल लेके आता है रोज़, सब office से मेल लेके आता है, तो उसका तो वहाँ पे attendance बन गया ना। जब तक अकाउंट office से मेल जब डिस्पैच हो गया, समझो कि मेल कैरियर आया है यानी डाक सेवक आया है, इसीलिए मेल तो ले गया है, तो इससे इनडायरेक्टली मेल कैरियर का attendance बन जाता है यानी डाक सेवक का। अब बात बाकी बीच में जो फंस जाता है abpm, जिसको मेल डिलीवरर बोलते हैं, जिसका काम है मेल डिलीवर करना, लेटर डिलीवरी करना। abpm office आया है कि नहीं है, इस चीज़ को प्रूव करने के लिए आपके पास कोई प्रूफ नहीं है। ठीक है, कोई लॉजिक नहीं है, आप कैसे प्रूव करोगे कि आप प्रेजेंट हो। तो उस चीज़ को आप, उस चीज़ से आपको बचने के लिए, ताकि गवर्नमेंट, ताकि डिपार्टमेंट आप पे क्लेम ना करे कि आप एबसेंट थे office में, ठीक है, चाहे हायर, हायर अथॉरिटी आप पे कोई एक्शन ना ले ले कि आप एबसेंट हैं, आपको खुद को प्रूव करने के लिए कि आप office में प्रेजेंट रहते हैं ईच एंड everyday, आपको क्या करना होगा, जब भी मेल आता है, डाक सेवक मेल लेके आते हैं तो बीपीएम रिसीव करते हैं। ठीक है, रिसीव जब करते हैं या तो वो बीओ जर्नल में लिखते हैं, उसके बाद आर, आर ए सी टी के थ्रू वो एक्सेप्ट करते हैं स्कैन करके, तो वहाँ पे काम हो जाता है। उसके बाद नेक्स्ट प्रोसेस जो है abpm का आता है, जब लेटर बैग ओपन हो जाता है, रिसीव कर लिया जाता है, उसके बाद जितना लेटर आता है तो abpm के पास चला जाता है। ठीक है, abpm लेटर को रिसीव करते हैं, यानी abpm वहाँ क्या करेगा, एक अच्छा खासा रजिस्टर, बड़ा मोटा सा रजिस्टर लेगा, उसका डे वाइज, मान लो आज छब्बीस तारीख है तो छब्बीस तारीख में जितना लेटर आया है, रजिस्टर लेटर कितना है, स्पीड पोस्ट कितना है, अनरिसीव्ड मेल कितना है, मान लो कि ऑर्डिनरी लेटर कितना है, ये सब चीज़ लिख देना है क्लासीफाई करके। मान लो रजिस्टर लेटर मान लो पंद्रह आया है तो उसका नॉमिनिंग वो जो नंबर है, कंसाइनमेंट नंबर, उसको लिखना है और किसके नाम से है वो लिख देना है। उसके बाद स्पीड पोस्ट कितना है, मान लो दस स्पीड पोस्ट आया है तो स्पीड पोस्ट का नंबर लिख देना है, कंसाइनमेंट नंबर यानी ट्रैकिंग नंबर, और उसका नाम लिख देना। फिर उसके बाद जो ऑर्डिनरी लेटर आया वो भी लिखना है तो लिखिए, नहीं तो ऑर्डिनरी लेटर उतना इम्पोर्टेंट नहीं रहता। हाँ, फिर भी आपको बचने के लिए ऑर्डिनरी लेटर लिख सकते हैं, ठीक है। मान लो तीन चार सौ ऑर्डिनरी लेटर आया तभी हो सकता है आपको लिखने में प्रॉब्लम हो, बट बीस आठ दस आया है तो उसको लिख दीजिए, ठीक है। ऑर्डिनरी लेटर का भी जब आप ले, आपका लेवल बढ़ता है, लेवल वन से लेवल टू, तो वहाँ पे अनरिसीव्ड मेल यानी कि ऑर्डिनरी लेटर का भी काउंट होता है, ठीक है। उसमें आपको दिखाना पड़ता है कि ऑर्डिनरी लेटर कितना आया है और कितना डिलीवर होता है। तो जब आपका हंड्रेड परसेंट डिलीवरी स्टेटस रहेगा, ठीक है, अप्रोच रहेगा, तब आपका लेवल वन से लेवल टू हो जाता है। अब लेवल वन से लेवल टू होने का फ़ायदा क्या होता है, सैलरी इंक्रीमेंट होता है। लेवल वन का ABPM का सैलरी दस हज़ार है, लेवल टू का ABPM का सैलरी बारह हज़ार है। तो देखिए दो हज़ार का डिफरेंस है। अब जिसका जितना बेसिक सैलरी रहेगा उसको इतना ज़्यादा डीए मिलेगा, ठीक है, और ग्रॉस सैलरी ज़्यादा बढ़ेगा, ठीक है। इसी वजह से आपको क्या करना है, एक एस रजिस्टर्ड मेंटेन करना है, एक अलग से रजिस्टर मेंटेन करना है, उसमें सारा लेटर डिलीवर दिखाना है, ठीक है। और जिसको जो लेटर दिए हैं उस उस लेटर का जो जो लेटर रिसीव किया, मान लो नो जो एड्रेस ही रिसीव किया है उससे उससे साइन करा लेना है। मान लो कि आज छब्बीस तारीख है तो छब्बीस तारीख में जो लेटर डिलीवर किया, मान लो राम नाम के लेटर को डिलीवर किए तो राम नाम को ही देना है। मैक्सिमम कोशिश करना है रजिस्टर लेटर को जिसके नाम से आया उसी को देना है, अदर आदमी को नहीं देना, नहीं तो आप फंस जाओगे। क्या होता है कि अगर आप अदर आदमी को दे दिए, वो लेटर को अगर जला दिया, फाड़ दिया, कहीं फेंक दिया, तो बाद में वो ये बोलेगा कि आप तो लेटर मुझे दिए ही नहीं है, कब दिए लेटर, वो झूठ बोलेगा तो फिर आप फंस जाओगे। इसीलिए उस चीज़ को बचने के लिए अगर वो दूसरे को लेटर दे भी दिए तो उससे साइन करा लेना है। मान लेते एड्रेसी को ही लेटर दे दिए, वो मान लो कहीं दुकान में रख दिया या कहीं छोड़ दिया, या वो जानबूझ के आपको फंसाने के लिए ऐसा कर रहा है, फेंक दिया लेटर को, तो बोलेगा आप तो लेटर मुझे दिए ही नहीं है। तो अब उस समय आपके पास क्या लॉजिक रहेगा बचने के लिए? अब एसपी सर तो आपको छोड़ेंगे नहीं, डिविजनल office से हो सकता है आपको सस्पेंड भी कर दे। तो वो चीज़ से बचने के लिए आपको क्या करना है, जो रजिस्टर आप मेंटेन करते हैं रोज़ उस पर साइन करा लेना है, डेट लिखवा लेना है, टाइमिंग है तो टाइमिंग भी लिखा सकते हैं, लेकिन मिनिमम साइन लिखाना ही और डेट लिखवा लेना उससे। जो मान लो राम नाम का एक लेटर आया था कोर्ट का, तो जो लेटर आप डिलीवर किए है उस राम नाम से साइन करा लेना है, जो आदमी है उसका डेट लिखवा लेना। मान लो एक श्याम का लेटर है तो श्याम का जो लेटर रिसीव हुआ है डिलीवर किए हैं तो उसका साइन करा लेना, डेट लिखवा लेना है। तो इस तरह से आप बच सकते हो, ठीक है। और कोशिश करना है कि जो लेटर आप पर डे डिलीवर, जो लेटर आया पर डे डिलीवर करके आपको सैप में दिखा लेना है, ठीक है। और पीएमए ऐप होता है जो कि मोबाइल में आता है, डिपार्टमेंट का जो मोबाइल आता है उसमें पीएमए ऐप में दिखाना पड़ता है। मान लो राम का एक लेटर डिलीवर किए हैं तो उसको स्कैन कर लेना है, स्कैन करने के बाद डिलीवर दिखा लेना है, किसको आप लेटर दिए वो भी लिख देना है, और उसके बाद रजिस्टर में भी साइन करवा लेना। तो ये सब चीज़ होता है। अगर बीपीएम आपको बोलेंगे कि बीओ जर्नल लिख लेने के लिए तो आप बीओ जर्नल भी लिख सकते हो, ठीक है। इससे आप जब तक आप रजिस्टर में लेटर नहीं लिखोगे तब तक कोई रिकॉर्ड ही नहीं रहेगा कि आप प्रेजेंट थे कि नहीं प्रेजेंट थे। मान लेते हैं दो साल के बाद आपको कहेंगे आप नहीं थे इस इस तारीख से इस तारीख तक प्रेजेंट office में, तब आपके पास क्या लॉजिक रहेगा, दो साल तीन साल बात हो गया, ठीक है। तो आपको ये सब बचने के लिए आपको लेटर रिसीव करना ही है पड़ेगा रजिस्टर में, उसको डिलीवर दिखाना है, पीएमएफ में डिलीवर दिखाना है, ठीक है। और साइन करवाना बहुत ज़रूरी है। मान लो दो महीना के बाद कहेंगे इस लेटर का डिस्पोजल दीजिए, यानी स्टेटस बताइए कहाँ है लेटर। तो जब आप लेटर डिलीवर कर दिए, आप दो महीना के बाद फिर से डिस्पोजल मांगा जा रहा है यानी डिलीवरी स्टेटस, तो आप कैसे बताओगे? तो जो आप साइन करवाए हैं, जो लेटर डिलीवर किया उसी के हिसाब से उसका फ़ोटो खींच करके या प्रिंट आउट निकाल करके देना पड़ेगा डिविजनल office में, क्योंकि वो कंप्लेन हो गया। तो उस चीज़ से बचने के लिए ये सब चीज़ आपको करना होगा, नहीं तो आप पे एक्शन हो सकता है, आपका नौकरी खतरे में आ सकता है, ठीक है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट बात था, धीरे धीरे आपको समझ आएगा। अभी फ़िलहाल जो नया नया ज्वाइनिंग हुआ है वो लोग का ऐसे ही लेटर रिसीव करके ही लेना है, ठीक है। चाहे आप अपना रजिस्टर में लिखिए चाहे बीओ जर्नल में लिखिए, कोशिश कीजिए बीओ जर्नल में तो लिखा जाता ही है, आपका अपना रजिस्टर में मेंटेन होना चाहिए। और जिसको जिसको जो लेटर दिया उसको उस वहाँ पे साइन करवा लेना है, ठीक है। साइन करवाना भूलना नहीं, नहीं तो कभी भी कोई फंसा देगा, कहेगा लेटर दिया ही नहीं है, आपके पास कोई जवाब नहीं रहेगा। डिपार्टमेंट का कहना है कस्टमर इज़ ऑलवेज राइट. आप जब बोलोगे नहीं हम तो लेटर दे दिए, तो डिपार्टमेंट सुनेगा नहीं आपका बात, डिपार्टमेंट तुरंत फंसा देगा आपको, और आपका पुटअप भी हो सकता है, आपका सस्पेंशन भी हो सकता है, आप सस्पेंड भी हो सकते हो, टर्मिनेशन भी हो सकता है सर्विस से। तो ये सब बहुत ही इम्पोर्टेंट बात था, आपको बता दिए, ठीक है। आपको अच्छा लगता है तो ठीक है, कुछ समझ आया तो लाइक वाइक कर दीजिए चैनल को, और टेलीग्राम नहीं तो इंस्टाग्राम पे जुड़ जाइए, ठीक है। वीडियो डिस्क्रिप्शन में सारा चीज़ मिल जाएगा। बाय बाय, वीडियो को लाइक वाइक कर दीजिए, ओके।